प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहां पे मैं बात करने वाला हूं आज की इस वीडियोस में Bihar DLRS का जो एग्ज़ाम्स हुआ 5 अगस्त से 30 अगस्त के बीच में, तो उसका आंसर की जो है आपको 13 सितंबर को जारी किया गया। और अब जो है सभी लोग रिज़ल्ट और स्कोर कार्ड के लिए जो है इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोग जो है बेचैन हैं। तो डियर, आपको बेचैन होने की ज़रूरत नहीं है। कई सारे लोग बोल रहे हैं कि एसएससी तो एग्ज़ाम लेता है, तुरंत रिजल्ट दे देता है, है ना। इसके अलावा और भी कई सारे डिपार्टमेंट में एग्ज़ाम होते हैं और इतना जल्दी जो है रिज़ल्ट आ जाता है, फिर बिहार में ऐसा क्यों है? तो भाई, सब डिपार्टमेंट का अपना एक प्रोसेस होता है, अपना काम करने का तरीका होता है, है ना। तो वो अपने तरीके से काम कर रहा है। ऐसा थोड़ा है कि कोई डिपार्टमेंट आपका सोया हुआ है, बैठा हुआ है, बैठ के बस चाय पानी पी रहा है, ऐसा तो नहीं है। वो अपने लेवल पे जो उनको काम करना चाहिए वो अपना काम कर रहे हैं। हाँ, ये हो सकता है कि अगर कोई डिपार्टमेंट है, किसी डिपार्टमेंट में नंबर ऑफ़ स्टूडेंट ज़्यादा हैं तो वहाँ पे ज़्यादा लोग बैठकर काम कर रहे होंगे, यहाँ पे कम स्टूडेंट है तो कम स्टाफ जो है बैठकर काम कर रहा होगा। लेकिन हर डिपार्टमेंट अपना काम तो कर ही रहा है, तो आपको इंतज़ार तो करना पड़ेगा। कई सारे लोगों को ये झोल है कि रिज़ल्ट आएगा कि या स्कोर कार्ड आएगा। तो भाई, रिज़ल्ट और स्कोर कार्ड दोनों सेम चीज़ है, है ना। रिज़ल्ट में ही तो आपको स्कोर कार्ड में ही तो रिज़ल्ट दिखाएगा ना कि आप क्वालिफाई हो कि नहीं हो, आपका नंबर कितना आया है। स्कोर कार्ड अलग और रिज़ल्ट अलग थोड़े आएगा। हाँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो लिस्ट है वो आपका अलग आएगा, जो कि लगभग 10 से 15 दिन के बाद आएगा, है ना। रिजल्ट या स्कोर कार्ड आने के 10 से 15 दिन के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का लिस्ट आएगा कि कौन-कौन कैंडिडेट जो है सिलेक्ट किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ये रिजल्ट में आपको बताएगा कि आप क्वालिफाई हैं कि नहीं क्वालिफाई हैं, कितना नंबर आया है, है ना, कितना नंबर से आप छट गए हैं, क्या है वो आपको बताएगा, है ना, स्कोर कार्ड यानी रिजल्ट में। लेकिन जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का लिस्ट आएगा उसमें आपको बताया जाएगा कि आप सिलेक्ट मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका किस दिन है, है ना, प्लस आपका कितना कट ऑफ पे, है ना, कितना कट ऑफ पे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया गया है, है ना, 30 नंबर, 40 नंबर, जो कि कट ऑफ को लेकर कई सारे लोगों का कहना है कि आपका कट ऑफ जो है यूआर का 44 प्लस, बीसी का 37 प्लस, ईबीसी का, ईडब्ल्यूएस का 31 प्लस और गर्ल्स ऑल सेलेक्टेड, इस तरीके का जो है बोला जा रहा है। तो क्या ये रियल है या फेक है? तो देखो भाई, जब तक स्कोर कार्ड नहीं आता जब तक ये बोलना सही नहीं है, लेकिन इतना भी कम कट ऑफ आपका नहीं जाएगा।
हो सकता है कि इतना आपका कट ऑफ जाए, लेकिन ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अगर इतना जाता भी है तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएगा, फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में आपका नाम नहीं आएगा अगर इतना है तो। फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में अगर आपको नाम चाहिए, है ना, अगर आपको लगता है कि नहीं हमारा जो है फाइनल सिलेक्शन में नाम होना चाहिए, आपका फाइनल सिलेक्शन में नाम आए, उसके लिए कम से कम 200 मार्क्स आपका होना चाहिए और 200 मार्क्स के लिए आपको 50 क्वेश्चन यानी 50 मार्क्स आपका आना चाहिए, है ना, यानी लगभग 50 क्वेश्चंस अगर आपका सही है तो आपका जो है हो जाएगा। उसी तरीके से बीसी का आपका लगभग सैंतालीस क्वेश्चंस आप मान के चलिए, एबीसी का 45 क्वेश्चंस मान कर चलिए, ईडब्ल्यूएस का 41 क्वेश्चंस आप मान कर चलिए। और गर्ल्स जो बोल रहे हैं ना, जो लोग बोल रहे हैं कि गर्ल्स ऑल सेलेक्टेड, ये कतई नहीं होगा। हैं, पहले बताओ, आ, मेरे नज़र में कई सारे वैसे गर्ल्स जो कि हैं, जो कि बहुत कम नंबर लाए हैं, है ना, कोई 55 मार्क्स लाया है, है ना, कोई सौ मार्क्स लाया है, है ना, कोई जो है नब्बे नंबर लाया है। क्या इतना नंबर पे सिलेक्शन हो जाएगा क्या? कितना भी रिजर्वेशन दिया हुआ हो, कितना भी रिजर्वेशन मिल जाए, क्या इतना नंबर पे सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं होगा। कई सारे लोग हो सकता है कि इस वीडियोस को देखने के बाद मुझे बोले कि नहीं तुम गलत बता रहे हो, तुम्हारा कोई भी चीज़ सही नहीं होता है। तो मत ना मानो यार, मैं किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती थोड़े कर रहा हूँ कि नहीं आप मेरी बातों को मानो ही। नहीं मानोगे आप पछताओगे, क्योंकि ख्याली पुलाव पकाने से ना कुछ नहीं होने वाला है। जो मन में ख्याली पुलाव पकाए हुए हो कि अरे यार हम तो सौ नंबर लेके आ गए हैं, ये बोल रहा है कि सब गर्ल्स सेलेक्टेड होंगी, है ना, तो इसका तो सिलेक्शन हो ही जाएगा, अब सिलेक्शन हो जाएगा तो हम इतना रुपया कमाएंगे, हमारा ये काम होगा वो काम होगा। भूल जाओ उसके बारे में, ठीक है, भूल जाओ उसके बारे में। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बुला लिया इसका मतलब नहीं है कि आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। और 80 और 50 नंबर में थोड़े आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएगा, कितना भी गर्ल्स आप हों। तो गर्ल्स का भी कट ऑफ एक मतलब अच्छा खासा जाएगा, ऐसा नहीं है कि एकदम बहुत ऊपर और बहुत नीचे चला जाएगा, लेकिन एक ठीक ठाक मार्क्स आपका आना चाहिए, तभी तो आपका सिलेक्शन होगा।
ओके, तो रिज़ल्ट के डेट के बारे में अगर बात किया जाए तो रिज़ल्ट जो है आप मानकर चलिए कि लगभग आपका रिज़ल्ट 10 से 15 अक्टूबर के बीच में आने वाला है, है ना। मैं कई बार बोला हूँ कि 10 से 15 अक्टूबर के बीच में आपका रिज़ल्ट आने वाला है। प्लीज़ 10 से 15 अक्टूबर के बीच में इंतज़ार कीजिए, बट आप लोगों से इंतज़ार तो होता नहीं है, है ना। आप लोगों से इंतज़ार तो होता नहीं है, तो भाई इंतज़ार तो करना पड़ेगा ना। थोड़ा टाइम आपको डिपार्टमेंट को देना पड़ेगा ताकि वो अपना काम अच्छे से कर सके, राइट। बाकी अगर कोई और सवाल रहता है तो आप हमें ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर ज़रूर करें इस वीडियोस को, ताकि उन्हें भी इसके बारे में जो है अपडेट पता चल सके, ठीक है। तो इसको मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये पूरा का पूरा फेक है, है ना, या गलत है, पूरा का पूरा मैं गलत नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इतना अगर आता भी है कट ऑफ तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आएगा। फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका तभी होगा जब आपका यूआर में 200 मार्क्स रहेगा, तभी जो है फाइनली सेलेक्ट आप किए जाओगे, और उसमें भी उम्मीदें बहुत कम ही रहेगा। कि क्योंकि बहुत सारे वैसे एग्ज़ाम्स हैं जिसमें कट ऑफ हाई रहता है, तो ऑब्वियसली कट ऑफ तो आपको कम से कम 50% तो आप कट ऑफ लेकर चलोगे ही ना, 50% कट ऑफ तो आप कम से कम लेकर चलोगे ही, क्योंकि इसमें आपका 75 क्वेश्चन जो है टेक्निकल था, है ना, 75 क्वेश्चन टेक्निकल और 25 ही नॉन टेक था, ठीक है। टेक्निकल में तो आप अच्छा खासा बनाओगे ही, जो जो पढ़ा हुआ है वो तो टेक्निकल अच्छा बनाएगा ही। नॉन टेक देखो, जो टेक्निकल पढ़ता है उसका नॉन टेक ही में जो जीके जीएस होता है वही थोड़ा बहुत वीक हो जाता है, रीजनिंग भी अच्छा खासा बना लेता है। तुम एसएससी जेई का ही लेकर चलो, अगर एसएससी जेई का भी अगर आप कंपैरिजन करते हो तो एसएससी जेई में भी जो है 50% एवव जो है कट ऑफ जाता है, 50% एवव कट ऑफ जाता है। तो इसमें मिनिमम 50% तो आपका रहेगा ही कट ऑफ, मिनिमम 50% रहेगा। फाइनली ज्वाइन करते करते तक 50 चल, चल या हो सकता है ज़्यादा भी चला जाए। तो इसलिए इसके झोल में मत रहो कि मेरा जो है सिलेक्शन हो ही जाएगा, बस थोड़ा सब्र करो, रिजल्ट आएगा चेक कर लेंगे। अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखो, किसी तरीके का कोई दिमाग में ख्याली पुलाव ना पकाएं, क्योंकि अगर आप अपनी तैयारी रखोगे तो आपका कहीं ना कहीं आने वाले समय में जो भी एग्ज़ाम्स, अपकमिंग एग्ज़ाम्स होंगे उसमें आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन ख्याली पुलाव पका कर बस बैठ जाओगे तो उससे नहीं होने वाला है। बहुत सारे लोग मुझे जो है बोलते हैं कि आप ज्ञान चोद रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। भाई आपको अगर गलत लग रहा है तो आप मत देखो वीडियोस। और ये ऐसा प्लेटफॉर्म तो नहीं है कि आपको मैं मजबूरी बुला रहा हूँ। हाँ, ये कह सकता हूँ कि आप जब तक हमारे साथ हो हम आपके साथ हैं। ओके, तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ। Thank you.